घर रोड और वहाँ पर एक मंदीर है जो कि सिरी भोले गिरी मंदीर और ये जो रास्ता है ये रास्ता गया है अमिताब बच्चन साहब की घर को तो अभी चलते हैं बच्चन साहब की इलाबाद में और वेसे तो मुंबई में अमिताब बच्चन साहब का घर है ही जो कि जलसा जो कि आप सभी भाईयों को तो मालूम होगा और मैं होटेल में रुका हूँ जो कि देख सकते हैं यह रूम है जो कि काफी अच्छा रूम मुझे मिला है A.C.A. पंखा है उसेद में जिस टीवी असब लगा है तो अभी यहां सम निकलते हैं फिर चलेंगे अमिताब बचान साफ का घार देखने के लिए अच्छा रूम मुझे अच्छा रूम है मैं अभी कट घर में हूं और यहां से मिताब बचन साफ का घर का जो रास्ता है वो थोड़ी दूरी पे है और यहां पर अगर किसी से भी पूछ celड, तो तो तुरंद बता देंगे जो कि मैं इस सेड्सी काई हों और अभी मुझे इस सेड्स जाना है यह कटगर रोड और वहां पर एक मंदीर है जो कि सिरी भोले गिरी मंदीर और यह जो रास्ता यह रास्ता गया है अमिता बचन साप की घर को तो अभी चलते हैं अंदर और देखाते हैं अमिता बचन साप का घर जाने का रास्ता है अमिता बचन साप के घर को जाने का रास्ता अमिता बचन साप के घर के पास पहुँच चुका हूँ जो कि उनका घर वहां से लेकर वहां तक था लेकिन उन्होंने बेंच दिया है जो कि यह इसेट का बेंच दिया है। भी बैंच दिया है उनका निसानी ये इतना बचा है जो की देख सकते हैं अभी मैं बैग केमरे से पूरे घर को दिखाता हूँ अच्छी तरह से अंदर तक भी दिखाओंगा सो गाईस यह हैं अमिताब बच्चन साहब गर जो की देख सकते हैं उनका घर वहां से लेकर वहां तक था लेकिन उन्होंने एज सब बेंच दिया है इस सेड़ का भी बेंच सी दिया है जो की देख सकते हैं अभी इन घरों में कोई और रहता है और यह इतना उनका निसानी माइचत जो और बजन साहब बच्पन बीता है दूख को इसी घर में अमीताब बच्छन साह्पका बच्पन ब इता है हो और हुँर्भ सबस्क्रारों करो यह ही इसी घर में अमिताब बच्छन साहब का बच्पन बीता है तो अभी बाहर निकलते हैं अमिताब बच्पन सहब का इलाबाद का जो घर है और तो आप सभी भाईयों ने देख लिया होगा और यहां पर अमिताब बच्पन सहब अब नहीं आते हैं और आई होप अगर वीडियो पसंद आया है अगर वीडियो को लाइक किजिए कोमेंट किजिए और चैनल पर नहीं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आकिम को फिरस कर लिए क्योंकि इस तरह मैं नए ने वीडियो लाता रहता हूं तो मिलते हैं अगले वीडियो में तो तक लिए टाटा बाई बाई